Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, मैं एक और न्यू रीडिंग के साथ आप लोगों के लिए आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? आई होप कि सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। आई होप कि आज आपने बहुत इंजॉय भी किया होगा। आज होली फेस्टिवल है और काफ़ी मज़े किए, इंजॉय किया और आपने इस दिन को काफ़ी अच्छा बनाया होगा आज। और तो अभी जो रीडिंग मैं आप सभी लोगों के लिए करने वाली हूँ, ये आप उन सभी के लिए है जो किसी ना किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, या इंटरव्यू की तैयारी कर रहे हैं। मतलब ये रीडिंग करियर के लिए ही होने वाली है। अगर आप किसी भी इंटरव्यू, एग्जाम वगैरह के लिए प्रिपेयर कर रहे हो खुद को, तो यहाँ पर जानेंगे कि आपको सक्सेस मिलेगा, आपका रिजल्ट पॉजिटिव आएगा या फिर नेगेटिव आएगा, ठीक है। तो जो भी आएगा, मैं यहाँ पर आपकी पहले सिचुएशन बताऊंगी, देन आपकी सिचुएशन के बिहाफ पर क्या चीज़ होने वाली है, ठीक है, क्या आपके लिए रिजल्ट बने बनेगा, ठीक है, क्योंकि आपकी एनर्जी बहुत मैटर करती है, आपका हार्डवर्क भी मैटर करता है और आपकी एनर्जी भी मैटर करती है। तो आई होप कि ये टॉपिक आपको पसंद आएगा और मैं अब इस पर रीडिंग स्टार्ट कर रही हूँ और देख लेते हैं कि आप लोगों के लिए क्या आएगा, ठीक है। शुरू करने से पहले लेकिन बता दूं गाइस, जनरल है ये रीडिंग, तो मैं पहले आपकी एनर्जी ही बताने की कोशिश करूंगी ताकि आप आराम से रिलेट कर पाएं कि ये रीडिंग आपके लिए है भी या नहीं है, ठीक है। और टाइमलेस है रीडिंग, जब भी आप यहाँ तक पहुंचे आप देख सकते हैं। चलिए अब स्टार्ट करते हैं। जिस भी एग्जाम की या इंटरव्यू की आप तैयारी कर रहे हैं, तो अभी क्या सिचुएशन है, कैसे आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, क्या स्ट्रेटजीज आप फॉलो कर रहे हैं, ठीक है। पहले हम ये सारी चीजें जानेंगे, फिर आपका रिजल्ट क्या रहेगा इनके, इन सब चीजों के बिहाफ पर, फिर हम ये देखेंगे, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। Ten of Cups, Six of Swords और एट ऑफ वॉन्ड्स ना, sorry eight of pentacles reverse में आया है। ओके, एंड एम्प्रेस। ओके, थोड़ी सी इंफॉर्मेशन मुझे और चाहिए। Seven of Swords, Ace of Swords, Five of Pentacles and Hierophant, Queen of Wands. This is your energy guys.
जो अभी आप राइट नाउ कैरी कर रहे हैं, जो आपकी एनर्जी है, आपके जो फीलिंग्स हैं, वो मैं आपको बताने की यहाँ कोशिश करूँगी। अब यहाँ पे मुझे अर्थ साइन दिख रहा है, यहाँ पर मुझको टॉरस तो बहुत ही स्ट्रांग है, टॉरस वर्गो कैप्रिकॉन बहुत स्ट्रांग है यहाँ पर, यहाँ पर लिब्रा है और यहाँ पर एक्वेरियस और जेमिनाई भी है। तो टॉरस वर्गो कैप्रिकॉन और जेमिनाई लिब्रा एक्वेरियस बहुत स्ट्रांग है। इसके बाद फायर और वाटर एलिमेंट भी है, ठीक है। तो एलिमेंट सारे हैं तो इट मीन सारे साइन हैं, बट लिब्रा और टॉरस मुझे टॉरस बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है यहाँ पर। ओके, देखिए आप जिस भी तरीके से खुद को प्रिपेयर कर रहे हैं अपने गोल को अचीव करने के लिए, अप्रोच में थोड़ी कमी दिख रही है अभी। सबसे पहले तो जो मेन इशू है वो आपके घर से ही है। जैसे कि आपकी फैमिली वाले हो सकता है कि उतना सपोर्ट नहीं कर रहे आपको, या फिर आप देखिए अगर आप एक अच्छी आ, आप इतने मेच्योर हैं, आप बड़े हो चुके हैं लाइफ में, लाइक आप ट्वेंटी फाइव प्लस हैं या ट्वेंटी प्लस भी हैं, तो आप अपनी ज़िम्मेदारी उठा सकते हैं। आप पहली बात तो अपने घर वालों पर थोड़ा सा डिपेंड हो चुके हैं कि वो आपको चीज़ें प्रोवाइड करें, आपका ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर, ठीक है, इस तरीके से। और हो सकता है कि जो आपका जो गोल है वो इतना आ, आसान नहीं है, और जब आप अगर उसे अचीव कर लेते हैं तो बाद में भी आपको बहुत सारे रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ उठानी पड़ेगी। तो आप अभी ना, अभी आपको ना सपोर्ट चाहिए, ठीक है। आप सोचते हैं कि आपको सपोर्ट मिल जाए, तो डिवाइन हो सकता है इस वजह से भी आपकी इच्छाएं पूरी नहीं करवा रहे हैं, क्योंकि अभी भी आप दूसरों पर डिपेंड हैं, ठीक है। जब डिवाइन को यही लगेगा जब ये इंसान अभी अपनी जिम्मेदारी नहीं उठा पा रहा है, तो ये अगर पर्टिकुलर जो गोल है इसका अगर ये पूरा हो गया तो फिर तो जिम्मेदारियां और बढ़ जाएगी, तो फिर बाद में क्या हाल होगा। तो कहीं ना कहीं इस ये भी एक ब्लॉकेज यहाँ पर या एक ऑब्स्टिकल बनकर खड़ा हो रहा है। और दूसरा, अगर ये से अगर आप अपने आप को मैनेज कर पा रहे हैं, संभाल पा रहे हैं, लेकिन फिर भी आपके काम नहीं बन रहे हैं, तो अभी हो सकता है कि कुछ डिस्ट्रैक्शन आपकी फैमिली की तरफ से मिल रहा है। ऐसा हो सकता है कि आपने कोई चीज़ बार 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 ट्राई करी, सपोज दैट अगर एक ही एग्ज़ाम आपने एक बार दिया है, दो तीन चार बार आप दे चुके हैं, आपको सक्सेस नहीं मिल रहा, तो हो सकता है कि फैमिली वाले कह रहे हैं कि आप ये ऑप्शन ही छोड़ दो, ठीक है, या फिर कुछ और ट्राई करो, तो आपको वहाँ से डीमोटिवेशन मिल रहा है। तो ये इस तरह के डिस्ट्रैक्शन आपको मिल रहे हैं जिससे कि आपका कॉन्फिडेंस काफ़ी कम हो चुका है पहले से। राइट नाउ आप बहुत ज़्यादा डिमोटिवेट फील करते, मतलब डिमोटिवेशन होता है आपको, आप खुद को डिमोटिवेट करते हैं। इवन आप सही पाथ फॉलो कर रहे हैं और आपको पता है कि जो आपकी स्ट्रेटजी है वो वर्क कर सकती है, आपको विक्ट्री मिल सकती है, या आपकी खुद की इंट्यूशन आपको कहती है, लेकिन आप कभी कभी बस क्योंकि दूसरे आपको थोड़ा सा क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं या उतना सपोर्ट आपको नहीं मिल रहा है या फिर आपको अपनी ज़िम्मेदारी खुद से लेनी पड़ेगी, ये कुछ ऑब्स्टिकल्स हैं जो आप अपनी लाइफ से हटा सकते हैं। देखो, अगर फैमिली में सपोर्ट नहीं मिल रहा है, सपोज आपको टाइम पे चीज़ें प्रोवाइड नहीं हो रही है, तो आप खुद से अरेंज करो खुद के लिए, ठीक है। आप इस तरीके से खुद को मोल्ड करो कि आप हर चीज़ अपने लिए कर सकते हो, ठीक है। हर सल्यू हर एक प्रॉब्लम का सोल्यूशन आपके पास खुद होना चाहिए, नंबर वन थिंग। दूसरा, अगर कोई आपको क्रिटिसाइज कर रहा है, आपको कह रहा है आप ये काम मत करो, आप ऐसे करो, आप वैसे करो, ठीक है, आपको वहाँ से डीमोटिवेशन मिलता है, तो आपको क्या करना है, एक कान से सुन के दूसरे कान से निकाल देना है। आपको सिर्फ ईश्वर की सुननी है, ठीक है, और अपने मन की सुननी है। आपके खुद को खुद की इंट्यूशन फॉलो करनी है, क्योंकि बिकॉज आपकी इंट्यूशन ना आपको बोल रही है कि आपको विक्ट्री मिलनी है, आपकी इंट्यूशन आपको गाइड कर रही है इस तरीके से कि विक्ट्री आप ही की है, आपको विक्ट्री मिल जाएगी, आपको जो भी रिजल्ट है वो पॉजिटिव आएगा, आपकी इंट्यूशन आपको कह रही है। लेकिन आपको कभी-कभी बस आप कॉन्फिडेंस अपना खो रहे हो क्योंकि दूसरों की बातें सुन सुनकर, या फिर आपकी जो सराउंडिंग्स है वो पॉजिटिव नहीं है, दैट इज़ वाई. अगर देखो आप किसी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो, किसी Competitive Exam की तैयारी कर रहे हो और साथ में आप अपना वर्क या, यानी कि कोई पार्ट टाइम जॉब करते हो या कोई छोटा मोटा बिजनेस है आपका, वो भी बहुत मेजर मेजर ठीक है, मेजर तरीके से इफेक्ट हो रहा है। आपकी अर्निंग्स कम हुई है, आपका पूरा ध्यान आपके काम पर नहीं लग पा रहा है, तो इस चीज़ को लेकर भी स्ट्रेस मत फील करना, क्योंकि आपका जो अभी जिसकी भी आप तैयारी कर रहे हो, जॉब तो आपको छोड़ना है वैसे भी। अगर आप पेपर में पास हो जाते हो या दूसरा किसी कंपनी के लिए अगर इंटरव्यू के लिए तैयारी कर रहे हो, एक बड़ी कंपनी में जाना है आपको, तो ऑब्वियसली आप जो अभी जो आपकी करंट जिसमें भी आप काम कर रहे हो करंट कंपनी में, उसे आप छोड़ दोगे। तो अभी लॉस प्रॉफिट मत देखो, ठीक है, just do your work with full with full of dedication, ठीक है। इस टाइम आपको सिर्फ अपने वर्क पे ध्यान देना है, क्योंकि कभी-कभी क्या हो रहा है ना, आप जब इस जॉब के बारे में ज़्यादा सोच रहे हो, जो भी आप पार्ट टाइम काम करते हो या आप ट्यू-, ट्यूशन क्लासेस देते हो या फिर कुछ भी आप काम करते हो, तो आपको पता है क्या, वहाँ से भी थोड़ा डिस्ट्रैक्शन मिल रहा है कि मेरी अर्निंग कम हो रही है, मेरे पैसे नहीं उतने बन पाते हैं, तो ये चीज़ें भी आपको ना काफ़ी स्ट्रेस देती है लाइफ में, ठीक है। तो अभी मेन focus अपने career पर, अपने गोल पर रखो, जो करंट ऑब्जेक्ट है आपका जिसको आपको क्लियर करना है लाइफ में, आप उसी पे focus रखिए, ठीक है। अपनी जिम्मेदारियां उठाना उठाना आज से ही शुरू कर दो। दूसरों की बातें ज़्यादा ध्यान से मत सुनो, एक कान से सुन के दूसरे से निकाल दो। दूसरा, जो भी करंट जॉब कर रहे हो ये आपका फाइनल डेस्टिनेशन या फाइनल डेजिग्नेशन नहीं है, आपको आगे बढ़ना है इससे, तो अभी प्रॉफिट लॉस के बारे में ज़्यादा कंसीडर मत करो।
ओके अभी देखो गाइस, मुझे ना पता है दूसरे कार्ड्स निकालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मुझे जो आपकी ओवरऑल पर्सनैलिटी दिख रही है ना वो है एम्प्रेस एंड हेरोफेंट। आप एक एम्प्रेस हो, आप प्रॉस्पेरिटी लेकर आ सकते हो अपनी लाइफ में, आप अबंडेंस लेकर आ सकते हो, आप आप बहुत, आपके पास knowledge है। हेरोफेंट आया है, मुझे तो लगता है कि आप टीचर रह चुके हैं या फिर आप किसी कॉलेज में प्रोफेसर, ठीक है, असिस्टेंट प्रोफेसर जैसे होते हैं वो आप काम करते हो, या फिर आप मतलब पढ़ाई लिखाई से आपका ना नाता काफ़ी टाइम से जुड़ा हुआ है और अभी भी आप पढ़ाई कर ही रहे हो और आपके पास इनफ knowledge है, ठीक है, आप इतने केपेबल हैं कि जो भी करंट एग्जाम है आपका वो आप आराम से क्लियर कर सकते हैं। क्योंकि ना बाहर की तरफ से जो दूसरे जो आपको जो क्रिटिसाइज कर रहे हैं ना, इसकी वजह से आपके पास ये प्रॉब्लमेटिक सिचुएशंस आ जाती हैं। अदरवाइज आप अच्छा ही कर रहे हो अपनी लाइफ में। खुद का कॉन्फिडेंस बढ़ाइए, ठीक है, अपने लिए पॉजिटिव थिंकिंग रखिए, पॉजिटिव एफर्मेशंस बोलिए। आप जो भी अभी काम कर रहे हो इसमें आपको सक्सेस मिलने के चांसेस आपके हाई हैं, ठीक है, ये चीज़ें मुझे यहाँ पर दिख रही है। लेकिन फिर भी आपका रिजल्ट क्या आएगा ये भी हम पता लगाएंगे, यहाँ से ही कार्ड निकालेंगे। मुझे तो आपका रिजल्ट पॉजिटिव दिख रहा है, आपको खुद पर बिलीव करने की जरूरत है बस। अगर ये आपकी करंट सिचुएशन है ना, तो अब हम देखते हैं कि रिजल्ट क्या आएगा, इंटरव्यू क्लियर होगा या एग्जाम में पास हो जाओगे या नहीं, वो यहाँ से देख लेते हैं। ओ वाओ, हमारे पास तो अपने आप ही देखो, अपने आप ये कार्ड आया ना, लाइट स्टार, यानी कि विश फुलफिल फुलफिलमेंट। मुझे गाइस, मुझे बिल्कुल आपकी एनर्जी देखकर आप पर डाउट नहीं है। वाओ, ये है एट ऑफ वॉन्ड्स और देखो ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड आया। इट मीन्स जो आज हो ना वो कल नहीं हो आप, आप आगे बढ़ रहे हो। और स्टार के साथ और ये एट ऑफ वॉन्ड्स के साथ कार्ड आया तो इट मीन्स आपका सपना पूरा हो रहा है। यहाँ भी स्टार है, यहाँ इतने सारे स्टार हैं। ट्रांसफॉर्मेशन, आपका रिजल्ट पॉजिटिव आएगा गाइज। आप ट्राई करते रहो, आप हार मत मानो। देखो बस ध्यान से चूज करो आपको क्या बोलना है, अभी क्या सोचना है, क्या एफर्मेशंस बोलने हैं, इन चीजों पर आपको ध्यान रखना है। आपके लिए कार्ड्स खुद आए हैं ये, ठीक है। आपका सपना, आपके ड्रीम सारे पूरे हो, हो रहे हैं और आपका रिजल्ट पॉजिटिव आता हुआ दिख रहा है मुझे। मेंटल कॉन्फ्लिक्ट, ये तो आपने बस ऐसे ही अपने दिमाग पर प्रेशर बनाया हुआ है जिसको बनाने की जरूरत नहीं है। New beginning is coming, okay, new beginning आ रही है आपकी लाइफ में। तो अपने आप को परेशान मत करो, अपने आप को इस हार्ट एक एंड लॉस में मत लेकर आओ। अपने ऊपर बिलीव रखिए, अपने ऊपर ट्रस्ट कीजिए, ठीक है।
आपकी लाइफ में न्यू बिगनिंग जल्दी आ जाएगी, थोड़े से कॉन्फ्लिक्ट ये लेकर आएगी, ठीक है। ऐसा नहीं है कि बहुत फ्रेश है और इस इसमें कोई भी आपके लिए आ, आ, कोई चैलेंज नहीं होगा या कोई प्रॉब्लम्स नहीं होगी। डेफिनेटली वो प्रॉब्लम्स भी होंगी, नई तरह के, नए फेज में नई तरह के चैलेंजेस से आप मिलेंगे, ठीक है। तो थोड़े से कॉन्फ्लिक्ट, थोड़ा सा प्रेशर लेकर आएगी ये न्यू बिगनिंग, बट ये आपका ड्रीम है, आपने अपने लिए कुछ बड़ा डिसाइड करा है, तो ऑब्वियसली जब आप उसमें जाओगे तो स्टार्टिंग में थोड़ा सा आपको स्ट्रगल देखने को मिल सकता है, बट वो स्ट्रगल आपको पसंद आएगा बिकॉज ये आपका ड्रीम है, आप इसके लिए बहुत पैशनेट हैं, तो आप इसमें आराम से काम करेंगे, ठीक है। बट आपका सपना सच हो रहा है, आपका रिजल्ट पॉजिटिव आ रहा है, आप हार मत मानिए, आप ऑलरेडी एक एम्प्रेस में कन्वर्ट हो चुके हैं। हेरोफेंट, एक गुरु पद्धति already you have in your life, and जब आपके पास इतना अच्छा माइंड है, you have great understanding, great knowledge about your subject, then there is no need to worry at all, ठीक है। बिल्कुल भी टेंशन ना लें, अपने पर्टिकुलर गोल पर focus रखें, दूसरों की बातें ना सुनें और अपनी जिम्मेदारियां उठाना आज से ही शुरू कर दें, क्योंकि आगे चलकर आपके पास जो आपकी जिम्मेदारियां हैं वो बढ़ रही हैं। तो जब आप अभी नहीं मैनेज कर सकते तो आप आगे क्या करोगे? डिवाइन कुछ इस तरीके से भी आपको जज कर रहे हैं। तो किसी को कोई ब्लेम नहीं करना, किसी ने आपके लिए ये चीज़ नहीं करी, किसी ने आपके लिए ऐसा नहीं बोला या आपको ऐसे मोटिवेट नहीं करा, नो, आपको आपकी इंट्यूशन ही काफ़ी है सब कुछ फील कराने के लिए, अच्छा फील कराने के लिए, और अपने लिए अपना अरेंजमेंट करना सीखिए अच्छे से। ये चीज़ें आपको और ज़्यादा समझदार बना देगी और ज़्यादा काबिल बना देगी, ठीक है। ये चीज़ें आप करना शुरू कर दीजिए। एंजल आपसे क्या कहेंगे ये भी देख लेते हैं जल्दी से। Yes, be mindful of the planet, come back to earth, stay grounded. वाह, राधा माँ, <laughs> राधा माँ, आज होली वाले दिन राधा माँ आए हैं। चलो एक कार्ड मैं और लेना चाहूंगी। ओके, अपने आप आया ये कार्ड, देखते हैं। Wow, Lord Shiva, Lord Shiva, wow. Okay guys, देखो अर्थ कनेक्शन गाय का जो कार्ड आया है, ये बोल रहे हैं कि आप ना ग्राउंड टू अर्थ रहना शुरू कर दीजिए, एकदम हम्बल, पोलाइट, अपने बिहेवियर में चेंज लेकर आइए, क्योंकि ये आपकी डेस्टिनी बदलने में आपकी मदद करेगा। कोई आपको बुरा भला भी बोल रहा है ना, इवन आपको कोई गलत वर्ड भी कह रहा है, फिर भी शांत रहने की कोशिश कीजिए, ठीक है। पीस आपके अंदर से ही आएगा, ठीक है, और वो आपको तब आपकी लाइफ में भी आपको फील होना शुरू हो जाएगा। तो इस तरीके से फील करना है तो आप अपने एग्जाम में अच्छा करेंगे। बाकी राधा माँ आपसे कह रहे हैं rediscover a lost part of yourself. आपको ना कुछ दोबारा से डिस्कवर करना है। तो कुछ अगर आपको लगता है कि कोई ऐसी एक्सरसाइज है या कुछ ऐसे पैटर्न्स हैं जो आपको दोबारा से रिवाइज करने की ज़रूरत है, तो उनको आप रिवाइज कर लेना। अगर आपकी इंट्यूशन आपको कह रही है तो हंड्रेड परसेंट आपको रिवाइज करने की ज़रूरत है। या एक बार झलक मार लो पिछला जो भी आपको लगता है कि कहीं आप थोड़ा बहुत भूल तो नहीं गए, तो उस पोर्शन को आप अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है। और और जब भी आप उसको पढ़ें तो इस विश्वास के साथ पढ़ना कि यस आप इसमें एक्सपर्ट हो चुके हो, यू हैव परफेक्शन नाउ, ठीक है, परफेक्शन आ चुका है आपके अंदर, इस, इस विश्वास के साथ आप पढ़ेंगे। बाकी dance with the universe, Lord Shiva आपको कह रहे हैं कि अब तो आप आराम से रिलैक्स हो जाओ, ठीक है, खुद को बढ़ाओ, अपने आप को ऑनर करो, अपने इनर फोर्स को ऑनर करो। आपको लॉर्ड शिवा खुद स्टेप बताएंगे आपको आगे करना क्या है। ओके, तो यस, डिवाइन आपके साथ हैं, Lord Shiva is with you, Radha माँ is with you, even R K angels, जैसे कि गाया जो एक आर के एंजल है आपके साथ हैं, ठीक है। आपकी लाइफ में बहुत मेजर चेंजेस आने वाले हैं, आपकी लाइफ में बहुत अच्छे, अ, अ, बहुत अच्छा ट्रांसफॉर्मेशन आपको आगे देखने को मिलेगा, आपका रिजल्ट भी पॉजिटिव आएगा। बट आपको थोड़े एफर्ट जो यहाँ मैंने जो आपकी करंट एनर्जी जब मैंने बताई, जो मुझे यहाँ पर कमियाँ दिखी है, अगर आप इनको थोड़ा ठीक कर लेते हैं तो आपको जल्दी रिजल्ट अच्छा मिल जाएगा और आपका focus आपके काम पर बहुत अच्छे से लगेगा। Okay guys, this is your reading. I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो और, और ये टॉपिक आपको अच्छा लगा हो। तो आप मुझे बताना, मेंशन करना क्या मैं हर वीक इस टॉपिक पर रीडिंग करूं या मंथ में दो बार करूं, क्योंकि इससे आपकी एनर्जी पता लग रही है और आप कहाँ कमी कर रहे हो ये भी हमें पता लग पा रहा है। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हो कि आपको वीकली, वीकली बेस्ड रीडिंग चाहिए ये या फिर मंथ में दो बार मैं ये रीडिंग करूँ, ठीक है। तो अभी के लिए बस इतना ही गाइज, बाय, टेक केयर।